हेलो फ्रेंड्स, एक्सरसाइज 1.4 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। Rationalise the denominators of the following. नीचे दिए हुए क्वेश्चंस के डिनोमिनेटर को आपको रैशनलाइज करना है। रैशनलाइज का मतलब हो गया जो डिनोमिनेटर में इरेशनल नंबर दिख रहा है ना आपको, इसको आपको रैशनल नंबर बना देना है। अब दो तरह के क्वेश्चन आते हैं इसमें। एक तो आएगा जब डिनोमिनेटर में सिर्फ आपका एक ही नंबर होगा, जैसे यहाँ पे रूट सेवन लिखा हुआ है। और दूसरे तरह का क्वेश्चन ये होता है कि नीचे में आपके दो डिजिट्स होते हैं, यानी दो नंबर होते हैं, जैसे यहाँ root seven minus root six है। तो पहले देखिए जब एक नंबर होता है डिनोमिनेटर में तो उसे कैसे रैशनलाइज करते हैं। ये बिल्कुल सिंपल होता है। यहाँ पे ऊपर में तो वन ही है और ये अंडर रूट सेवन है। अब इस अंडर रूट सेवन को मेरे को रैशनल नंबर बना देना है। तो स्टेप ये होगा कि ऊपर नीचे न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी आप अंडर रूट सेवन से ही मल्टीप्लाई कर दोगे। जो भी यहाँ अंडर रूट में नंबर होगा उसी से न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दोगे। तो इससे होगा क्या कि नीचे under root seven into under root seven, under root से अंडर रूट जब मल्टीप्लाई होता है तो अंडर रूट खत्म हो जाता है। तो डिनोमिनेटर के अंदर तो बन जाएगा ये सेवन, और ऊपर आप जो मल्टीप्लाई करके आएगा जो आएगा वही आप लिख दोगे। ऊपर से आपको ज़्यादा मतलब है नहीं, बेसिकली नीचे वाले को रैशनलाइज करना है। तो ऊपर में one into under root seven, under root seven ही आएगा। तो ये रैशनलाइज हो गया है, इसका डिनोमिनेटर रैशनल नंबर बन गया है। सेकंड देखिए, वन अपॉन में under root seven minus under root six. अब इसमें दो नंबर हैं तो इसे कैसे करेंगे, one upon under root seven minus under root six. अब स्टेप्स देखना ध्यान से, ऊपर नीचे में ही मल्टीप्लाई करना है हमको। किसका करना है, इन्हीं नंबर्स का करना है, बस जो बीच में साइन है ना इसका उल्टा कर देना है। अगर यहाँ पे माइनस है तो फिर आप प्लस लगा के करना, जैसे under root seven plus under root six और नीचे भी अंडर रूट सेवन प्लस में अंडर रूट सिक्स। यहाँ पे माइनस है तो आप प्लस करके दोनों जगह पे मल्टीप्लाई करना। अगर यहाँ पे प्लस होता तो फिर यहाँ दोनों जगह आप माइनस लगाते। अब इसको सॉल्व करते हैं। अब इससे होगा क्या, पहले तो ऊपर देखिए वन को इसी से जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो सेम यही चीज आएगा। तो ऊपर तो आएगा अंडर रूट सेवन प्लस में अंडर रूट सिक्स। नीचे में क्या होता है, जब दो नंबर होते हैं ना इस तरह से, तो नीचे आपकी आइडेंटिटी बन जाती है। एक बार तो a plus B दिखेगा आपको, एक बार a minus B दिखेगा। तो यहाँ पे सिंपल आइडेंटिटी लग जाती है a plus B into में a minus B, और आइडेंटिटी होती है a square minus b square. तो बस हम आइडेंटिटी लगा देंगे यहाँ पे। A है हमारा अंडर रूट सेवन और b है अंडर रूट सिक्स, तो यहाँ अंडर रूट सेवन का स्क्वायर हो जाएगा और माइनस में अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर हो जाएगा।
नेक्स्ट स्टेप में ये सिंप्लीफाई हो जाएगा, ऊपर तो कुछ चेंज होना नहीं है, ऊपर जैसा है वैसा ही रहेगा। Under root seven plus under root six, नीचे अंडर रूट सेवन का स्क्वायर करेंगे तो ये सेवन आ जाएगा, माइनस अंडर रूट सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो ये सिक्स आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में रूट सेवन प्लस में अंडर रूट सिक्स और नीचे सेवन माइनस सिक्स वन होता है तो वन लिखने की आपको जरूरत नहीं है, तो यही आपका आंसर हो गया है। अगर कुछ और होता, टू थ्री कुछ होता तो आप लिख देते नीचे। चलिए थर्ड पार्ट देखिए इसका। थर्ड और फोर्थ पार्ट इसी तरह के हैं, जब नीचे आपको दो डिजिट्स मिलेंगी तो जब भी आपके दो डिजिट्स वाले सवाल होते हैं तो सेम इसी तरह से करना, इसमें आइडेंटिटी ही लगती है। अब लेते हैं थर्ड पार्ट को, वन अपॉन में अंडर रूट फाइव प्लस में अंडर रूट टू। अब मेरे को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है अंडर रूट फाइव, क्योंकि यहाँ प्लस है तो माइनस लगा के करना है, minus under root two upon में under root five minus under root two. अब ऊपर root five minus under root two को वन से मल्टीप्लाई करोगे तो सेम यही आएगा, तो न्यूमरेटर में तो बन गया है under root five minus under root two और नीचे में यहाँ पे आइडेंटिटी बन जाएगी a plus b a minus b, तो ए का स्क्वायर और माइनस बी का स्क्वायर। ए है यहाँ पे अंडर रूट फाइव, इसका स्क्वायर हो जाएगा, माइनस बी है अंडर रूट टू, इसका स्क्वायर हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में न्यूमरेटर जैसा है सेम टू सेम वैसा ही रहेगा और नीचे में इसको सॉल्व कर देंगे। अंडर रूट फाइव का स्क्वायर करेंगे तो फाइव आ जाएगा, अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो टू आ जाएगा और नेक्स्ट स्टेप में न्यूमरेटर सेम टू सेम जैसा है वैसा ही रहेगा और नीचे फाइव माइनस टू ये बन गया है थ्री और यही इसका आंसर है। इसी तरह से फोर्थ पार्ट भी देखिए, one upon under root seven minus two, same यही स्टेप्स होंगे, हर बार यही करना है आपको। ये under root seven minus two है, ध्यान देना इस बार इस पर रूट नहीं लगा हुआ है तो कैलकुलेशन में कोई गलती ना हो। तो मल्टीप्लाई करना है ऊपर और नीचे, अंडर रूट सेवन यहाँ माइनस है तो प्लस लगाना है और ये टू, ऐसे ही नीचे अंडर रूट सेवन प्लस में टू। अब under root seven plus two को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम यही आ जाएगा, तो न्यूमरेटर में तो सेवन अंडर रूट और प्लस टू आ गया और नीचे में बन जाएगी identity a plus b a minus b. A है यहाँ रूट सेवन तो रूट सेवन का स्क्वायर होगा और माइनस बी है यहाँ पे टू, यहाँ टू का स्क्वायर होगा। नेक्स्ट स्टेप में न्यूमरेटर सेम टू सेम यही रहेगा under root seven plus two और यहाँ इसमें अंडर रूट सेवन का स्क्वायर सॉल्व होके सेवन हो गया माइनस और टू का स्क्वायर फोर हो गया। नेक्स्ट स्टेप में न्यूमरेटर सेम टू सेम रहेगा अंडर रूट सेवन प्लस टू और यहाँ सेवन माइनस फोर ये थ्री हो गया। तो देखिए डिनोमिनेटर हो गया रैशनलाइज, यही आपका आंसर है।
क्वेश्चन खत्म।